Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, वीडियो वीपीडीओ एग्जाम की डेट अनाउंस होना बाकी रह गया है। बाकी आप सभी को पता है दिसंबर फर्स्ट वीक या थर्ड वीक में एग्जाम हो जाना है। तो आप सभी लोग रिवीजन में व्यस्त होंगे, खूब सारे प्रैक्टिस सेट आप लोग लगा रहे होंगे और उसके साथ साथ ओल्ड पेपर्स को भी आप लोग ज़रूर देखें। बाकी चैनल पे हमारे जो टेस्ट सीरीज चल रहे हैं उनको फॉलो करें। और फाइनली आज यूके जी के टेस्ट सीरीज का भैया शतक हो गया है। आप सभी लोगों का प्रेम है, आप सभी लोगों का यहाँ पे सपोर्ट है। हम उत्तराखंड जी के टेस्ट सीरीज़ के सौवें भाग में पहुँच चुके हैं। इसके अलावा हमारा हिंदी का नब्बेवा भाग आना है और जीएस की जो टेस्ट सीरीज चल रही है सेवेंटी प्लस, तो इनको भी आपने फॉलो करना है। देखिए जीएस, उत्तराखंड और हिंदी आपका मेनली यही आता है पेपर में, दस नंबर की, आठ दस नंबर की अगर रीजनिंग को हम अलग कर दें तो। तो इन तीन अगर टेस्ट सीरीज को आप फॉलो करते हैं तो इसका निश्चित बेनिफिट आपको अपकमिंग एग्जाम में क्या जितने भी ग्रुप सी के जनरल सिलेबस वाले एग्जाम है वहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन है। पहले तो उत्तराखंड जी के टेस्ट सीरीज का यहाँ पे शतक हो गया है। सौ यहाँ पे अगर हमारे टेस्ट सीरीज हो गए तो आप लगा सकते हैं, देखिए हंड्रेड मल्टीप्लाई ट्वेंटी, क्योंकि एक टेस्ट सीरीज में ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं। तो आपके यहाँ पे दो हज़ार प्लस उत्तराखंड के यूनिक एमसीक्यूज हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो यार इतने क्वेश्चन आप फॉलो करेंगे तो ये कोई मतलब ही नहीं होता कि आपका बहुत कम चांसेस है कि एग्जाम में क्वेश्चन ना बने यहाँ से, ठीक है। कुछ क्वेश्चन, चार पांच क्वेश्चन तो आयोग ऐसे बनाता है जो शायद कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट उत्तराखंड का नहीं करवाता होगा, इसकी मैं गारंटी देता हूँ, क्योंकि आयोग आयोग है, कोचिंग इंस्टीट्यूट और हम लोग हम अलग एक उसमें रखे जा सकते हैं कैटेगरी में, ठीक है। क्योंकि जैसा पेपर सेट अभी कनिष्ठ सहायक में हुआ था वहाँ पे भी आपने देखा होगा उत्तराखंड के चार से पाँच क्वेश्चन बहुत अलग बनाए थे उन्होंने, ठीक है, जिसके आंसर देना बहुत मुश्किल था किसी के लिए भी। तो इतना नहीं सोचना, लेकिन जितना थर्टी फाइव परसेंट स्कोर अगर आप थर्टी फाइव जो क्वेश्चन है यानी कि सेवेंटी परसेंट स्कोर हम कर पा रहे हैं तो वो अच्छा है, ठीक है। इसीलिए मैं बोलता हूँ टेस्ट सीरीज को फॉलो करो। बाकी डिस्क्रिप्टिव सेशन देखो ना देखो आपकी मर्जी, लेकिन टेस्ट सीरीज बिल्कुल मिस मत करना आप। तो चलिए आज देखते हैं UttarakhandGktest series part hundred. पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे, नौ ढूंगा घर किस जनपद में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए। तो नौ ढूंगा घर, तो नौ ढूंगा देखिए हमारे जो पर्वतीय भाषा है, पहाड़ी भाषा में ढूंगा कहा जाता है किसको? पत्थर को, पत्थर को ढूंगा कहा जाता है। यानी कि चंपावत जनपद में हमारा एक ऐसी बिल्डिंग है जो नौ, किसी भी कोने से गिनेंगे तो आपको नौ ही पत्थर दिखेंगे उसमें, मतलब नाइन स्टोन दिखेंगे हर साइड से, और नौ पत्थरों से ही बना हुआ वो स्थापत्य कला का एक नमूना है नौ ढूंगा घर चंपावत में, ठीक है। इसके अलावा चंपावत में एक हथिया नौला भी आपको देखने को मिलेगा, एक हाथ का नौला। ऐसे ही एक हथिया दीवाल की बात होती है तो वो हमारा पिथौरागढ़ जनपद के थल कस्बे में है, एक हथिया दीवाल। और जानवी नौले की बात होती है तो वो हमारा कहाँ पे है? गंगोली हाट पिथौरागढ़ में। तो ये कुछ हमारे कत्यूरी चंद शासन के महत्वपूर्ण स्थापत्य कला के नमूने हैं जहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, तो आपको सभी बातें पता होनी चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, सोर घाटी का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में क्या कहलाता था? तो सोर घाटी की बात हो रही तो यानी कि भाई बात किसकी हो रही है हमारे पिथौरागढ़ जनपद की, ठीक है। पिथौरागढ़ जनपद यहाँ पे है, ये देखिए ये मैप में अगर हम देखते हैं, और इस पिथौरागढ़ जनपद का भी उत्तर पूर्वी भूखंड यानी कि ये वाले एरिया की बात हो रही है। तो इसका जो उत्तर पूर्वी भूखंड था ये प्राचीन काल में कहलाता था सीरा राज्य, ठीक है, सीरा राज्य, वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीरा राज्य। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फतेहपति के शासनकाल को गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा जाता है, वह सिंहासन पर कब बैठे थे? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए गढ़वाल का स्वर्ण काल पूछा जाएगा मध्यकाल के हिसाब से पंवार शासन में तो फतेहपति शाह, वहीं अगर कुमाऊं का स्वर्ण काल पूछा जाएगा तो जगत चंद, ठीक है। दोनों पॉइंट नोट कर लो आप, जगत चंद को कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है, चंद वंश का। अब यहाँ पर देखिए फतेहपति शाह की मैं बात करता हूँ तो फतेहपति शाह के जब हमारा गद्दी पर बैठे बहुत कम उम्र थी उनकी, तो यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से राइट आंसर होगा 1664, 1664 में। लेकिन यहाँ पर इस, इनके जो प्रारंभिक संरक्षक थे वो पृथ्वीपति शाह थे, ठीक है, और राजमाता कटौची इनकी संरक्षिका थी। और फाइनली जब 1684 का टाइम आता है, सोलह सौ चौरासी ईस्वी, तब जाके इनका राज्याभिषेक होता है धूमधाम से। लेकिन गद्दी पर यहाँ पर जो ऑप्शन है उसके हिसाब से सोलह सौ चौंसठ इनका सही वर्ष माना जाएगा, ठीक है। और औपचारिक रूप से अगर बात करते हैं तो औपचारिक रूप से जो राज्याभिषेक होता है वहीं से राजा माना जाता है, तो सोलह सौ चौरासी, दोनों तिथियां आपने याद रखनी है। और फतेहपति शाह के बारे में एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी है दोस्तों, पंवार वंश का सर्वाधिक सर्वाधिक पंवार वंश का सर्वाधिक मतलब लंबे पीरियड तक शासन करने वाला शासक था फतेहपति शाह। बावन साल तक राज किया फतेहपति शाह ने, कितना? 52 इयर्स, ठीक है। ये भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि किस पंवार राजा ने सर्वाधिक शासन किया था, तो ये था फतेहपति शाह। और फतेहपति शाह और गुरु गोविंद सिंह के बीच में युद्ध भी हुआ था, भंगाणी का युद्ध, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। आ, ये बहुत लंबी कहानी है, उत्तराखंड इतिहास कोर्स में हम पढ़ते हैं। कुछ यहाँ पे भ्रम पैदा हो गया था राजा को, इसलिए हालांकि युद्ध होता नहीं है लेकिन सेनाएं आमने सामने चली जाती हैं इसमें, गुरु गोविंद सिंह और फतेहपति शाह की, ठीक है। ये क्वेश्चन बना भी था आयोग के द्वारा पिछले वीडियो वीडियो एग्जाम में कि भंगाणी का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था। जौनसार क्षेत्र में कितने सयाना क्षेत्रों का एक सदर सयाना होता है, ठीक है। तो जौनसार क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे देखिए एक सदर सयाना जो होगा वो चार क्षेत्रों में होता है, ठीक है। चार सयाना क्षेत्रों पे एक सदर सयाना होगा सीनियर, ठीक है, ऑप्शन ए इसमें से हो जाएगा। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना की शुरुआत कब हुई? तो देखिए इस पे पूरा मैंने डिस्क्रिप्टिव टॉपिक दिया आपको उत्तराखंड करंट अफेयर्स वाले प्लेलिस्ट में, आप देख लेना। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना हालांकि बहुत पहले से प्रस्तावित थी, लेकिन ऑफिशियली इसका उद्घाटन किया था पुष्कर सिंह धामी ने, ठीक है। और इसकी शुरुआत हुई थी हमारी, राइट आंसर हो जाएगा इसका 17 जुलाई 2021 को, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, 17 जुलाई 2021।
ठीक है, तो ये ध्यान रखना है, आपने ऑफिशियल डेट जो है मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना की वो है हमारी 17 जुलाई 2021, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, यहीं से लॉन्च हुई थी। अगला देखिए, प्रख्यात गढ़वाली नाटक जय विजय के रचनाकार कौन है? तो देखिए जय विजय वेरी इंपॉर्टेंट है और इस नाटक के रचनाकार हैं भवानी दत्त थपलियाल, यानी कि ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, भवानी दत्त थपलियाल। जय विजय के अलावा भवानी दत्त थपलियाल का एक नाटक बहुत फेमस है जिसका नाम है प्रहलाद। ठीक है, ये भी नोट करें, प्रहलाद नाटक और जय विजय नाटक दोनों के रचनाकार हैं भवानी दत्त थपलियाल जी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अल्मोड़ा में होम रूल आंदोलन कब शुरू हुआ था? देखिए यहाँ पे शुरू कब हुआ है पूछा जा रहा है क्वेश्चन, यानी कि होम रूल लीग की स्थापना कब हुई अल्मोड़ा में, सिंपली क्वेश्चन ये है। अब क्वेश्चनों का जगह तरीका बदल देता है, जैसे यूके ट्रिपल एस ने इस बार थर्टी फर्स्ट अक्टूबर वाले एग्जाम में किया, बहुत से क्वेश्चनों का जो पूछने की लैंग्वेज थी उसको थोड़ा कन्वर्ट कर दिया और गच्चा खा गए स्टूडेंट। फिर होम रूल आंदोलन शुरू हुआ था 1914 में, यानी कि 1914 में अल्मोड़ा में होम रूल लीग आंदोलन शुरू हुआ। और ध्यान रखेंगे इसकी शाखा देहरादून में भी खोली गई थी 1918 में, ये क्वेश्चन भी बना है। देहरादून में होम रूल लीग की शाखा खोली गई थी 1918 में। ठीक है, कुमाऊं परिषद की स्थापना का मूल उद्देश्य क्या था भाई? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए आप सभी पढ़ते हैं कुमाऊं परिषद या कुमाऊं संघ जो हमारा बना था 1916 में बना था, तो क्यों बनाया गया था? क्षेत्रीय संगठन था ये, एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन थी ना ये। इसको बनाया गया था मूलतः जो उस समय लोगों को वन समस्याएं फेस करनी पड़ रही थी, यानी कि जो जंगलात बंदोबस्त हो रहे थे ब्रिटिशर्स के, वो पसंद नहीं आ रहे थे लोगों को, तो इसकी वजह से उसके निवारण के लिए यहाँ पे कुमाऊं परिषद की स्थापना की गई मूलतः। उसके बाद फिर कुमाऊं परिषद और सेक्टर में भी काम करती है, लाइक कुली बेकार आंदोलन हो गए, उसके अलावा भी बहुत से जो छोटे छोटे यहाँ पे इश्यूज थे उन पर काम करना शुरू करती है। ठीक है, मूलतः वन समस्या ध्यान रखेंगे। चंद शासन काल में नगद प्राप्त किए जाने वाला भूकर क्या कहलाता था? तो चंद शासन में देखिए क्वेश्चन भी बना था आई थिंक हाल के ही एग्जाम में। चंद शासन के दौरान जो नगद टैक्स लिया जाता था ना प्रजा से, उसको कहा जाता था सिरती। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है सिरती। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तारादत्त गैरोला द्वारा रचित सदई नामक पुस्तक कब प्रकाशित हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए तारादत्त गैरोला जी की रचना है सदई, यह एक करुण रस प्रधान काव्य है। ठीक है, करुण रस की इसमें प्रधानता है इस सदई रचना में, और इसका जो प्रकाशन हुआ था वो 1921 में हुआ था, 1921। ऑप्शन ए इसमें बिल्कुल सही है, 1921। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है देखिए, रुद्रनाथ में भगवान शिव के किस भाग की पूजा की जाती है? तो देखिए परीक्षा वाले महाकुंभ अगर आपने हमारी फॉलो की तो वहाँ पर हमने आपको बताया था, जो पंच केदार वाला वीडियो आया था हमारा, जिसमें हमने पंच केदारों के बारे में भी पढ़ा, तो सभी केदारों में कुछ ना कुछ भगवान शिव की मान्यता है। ठीक है, यहाँ पे रुद्रनाथ में पूछा जा रहा है, तो रुद्रनाथ में जो होता है वो हमारे भगवान शिव के रौद्र मुख की पूजा होती है। ठीक है, रौद्र मुख, तो यहाँ पे मुख दिया है तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें, रौद्र मुख। अब देखिए इसके अलावा भी आपको पता होना चाहिए जो अन्य हमारे केदार हैं, जैसे कि हमारा कल्पेश्वर नाथ है। कल्पेश्वर नाथ में क्या होता है, भगवान शिव की जटा की पूजा होती है। ठीक है, जटा मौलेश्वर भी इसलिए बोला जाता है इसको। ऐसे मैं बात करूँ देखिए जो हमारा मद महेश्वर नाथ है, वहाँ पर हमारे शिव के किस भाग की पूजा होती है, तो वहाँ पर नाभि की पूजा होती है।
ऐसे बात करें जो हमारे केदारनाथ है, मुख्यतः केदारनाथ, तो केदारनाथ में शिव के किस भाग की पूजा होती है? तो केदारनाथ में शिव का जो कुबड़ वाला बैल है उसकी पूजा होती है। इसके पीछे भी कहानी है, परीक्षा में साफ साफ दिया गया है ना आपको। जब पांडव हमारे महाभारत का युद्ध लड़ के आते हैं तो फिर उनको आत्मग्लानि होती है, बहुत से अपने लोगों को मार देते हैं, तो उसके पश्चाताप के लिए भगवान शिव की तपस्या करते हैं, लेकिन भगवान शिव उनसे बचना चाहते हैं तो धरती में समा जाते हैं केदारनाथ में, तो उनका पिछला भाग यहीं पे रह जाता है, जो कुबड़ वाला बैल वहाँ पे दिखता है, तो वहाँ पे इसकी आराधना होती है। और बाकी भगवान के शिव जो अंग है वो अलग अलग जगहों पे आ जाते हैं, जैसे कि रुद्रनाथ में रौद्रमुख आ जाता है, कल्पेश्वर नाथ में जटाएँ आती हैं, मदमहेश्वर नाथ में नाभि आती है, ऐसे तुंगनाथ में शिव के बाह की पूजा होती है, ठीक है। तुंगनाथ उत्तराखंड का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है और यहाँ पे शिव के बाह भुजाओं की पूजा होती है, ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किंगडम ऑफ नेपाल पुस्तक के लेखक कौन है? तो किंगडम ऑफ नेपाल लिखा है फ्रांसिस हैमिल्टन ने। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, फ्रांसिस हैमिल्टन। अल्मोड़ा जनपद के किस स्थान पर प्रेम विद्यालय की स्थापना की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो प्रेम विद्यालय की स्थापना होती है 1921 के आसपास और ये स्थापना होती है हमारे ताड़ी खेत में। ऑप्शन ए सही आंसर इसमें ताड़ी खेत। और भगीरथ पांडे और देवकी नंदन पांडे आदि के प्रयासों से ये प्रेम विद्यालय हमारा स्थापित होता है। 1929 का जो गांधी जी का प्रवास था कौसानी वाला, कुमाऊं वाला, उस दौरान गांधी जी भी यहाँ पे आते हैं और एक गांधी कुटी भी यहाँ पे स्थापित की जाती है उनकी याद में, ठीक है। और देखिए एक महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पे आपको याद रखना है, प्रेम विद्यालय जो है ये ताड़ी खेत अल्मोड़ा में है और इसकी स्थापना की थी भगीरथ पांडे ने 1921 के आसपास। और प्रेम सभा हमारा ये भी इंपॉर्टेंट है, प्रेम सभा की स्थापना होती है 1914 में और इसकी स्थापना हुई थी काशीपुर में और गोविंद वल्लभ पंत के द्वारा। इसलिए गोविंद वल्लभ पंत के कामों को देखते हुए वहाँ पे जो हमारा राजनीतिक क्रियाकलापों का गढ़ था ना काशीपुर, इसलिए गोविंदगढ़ कहा था अंग्रेजों ने उसको। सरकार ने जौनसारी जनजाति को अनुसूचित जनजाति कब अधिसूचित किया? तो उत्तराखंड की जो भी जनजातियां हैं हमारी, जौनसारी, भोटिया, राजी, बुक्सा, थारू, इन सभी जनजातियों को 1967 में अनुसूचित जनजाति में अधिसूचित किया गया था। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है 1967। अगला है देखिए जिमखाना मैदान की, जिमखाना जो मैदान है ये कहाँ पे है, ठीक है। तो देखिए जिमखाना मैदान आपको देखने को मिलेगा नैनीताल में। नैनीताल में जितने भी हमारे इवेंट्स वगैरह होते हैं वो सारा, वो सारे क्या होते हैं, जिमखाना मैदान में ही आयोजित होते हैं, ठीक है। जिमखाना मैदान आपको देखने को मिलेगा मल्लीताल के ऊपरी छोर पे, ठीक है। मल्लीताल जो है नैनीताल का, देखिए ये नैनीताल है ना, जैसे नैनीताल सी आकार में है, इसी टाइप की है, ठीक है। तो नैनीताल का जो निचला भाग है वो तल्लीताल कहलाता है और ये मल्लीताल, मल्लीताल के ही यहाँ पे आपको दिखेगा जिमखाना मैदान। कभी यहाँ पे क्रिकेट टूर्नामेंट होता है, कभी हॉकी बच्चे खेल रहे हैं, कभी कुछ और चीज़ होता है। तो मेन एक इस ग्राउंड है ये हमारा नैनीताल का। अगला देखिए सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला दूसरा जनपद कौन सा है? तो देखिए ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला दूसरा जनपद पूछ लिया गया है, पहला जनपद भी तो पता होना चाहिए कौन सा है। तो उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला पहला जनपद तो है भाई बागेश्वर। बागेश्वर में सबसे ज़्यादा हमारी रूरल पॉपुलेशन निवास करती है परसेंटेज में, ठीक है। बागेश्वर में 96.51 हमारी क्या है, रूरल पॉपुलेशन है। और दूसरा जनपद जो है सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला वो रुद्रप्रयाग है। रुद्रप्रयाग में हमारा 95 पॉइंट आपका नाइन परसेंट क्या है, रूरल पॉपुलेशन है। ओके, तो ये पॉइंट आपने अच्छे से याद रखने हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोलता है उत्तराखंड की पहली उर्दू धार्मिक पत्रिका कौन सी थी? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ऊपर हमने बात की यहाँ पे सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला जनपद बागेश्वर था पहला, और न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाला जनपद पूछा जाएगा तो देहरादून, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट कर लेंगे। तो उत्तराखंड की पहली जो उर्दू धार्मिक पत्रिका थी इसका नाम था हादी ए आजम, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिस हो जाता है हर बार, पता नहीं कैसे मिस हो जा रहा है, ठीक है। तो ये पुस्तक जो थी इसका नाम था हादी ए आजम, ठीक है। हादी ए आजम उत्तराखंड की पहली उर्दू धार्मिक पत्रिका मानी जाती है, जिसका प्रकाशन हुआ था 1936 में, और इसके जो संपादक थे उनका नाम था मोहम्मद इकबाल सिद्दीकी, ठीक है। क्या नाम था इनका? मोहम्मद इकबाल सिद्दीकी। हल्द्वानी से ये पत्रिका प्रकाशित हुई थी, ठीक है। कहाँ से? हल्द्वानी से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी स्थापित हुई थी, राइट आंसर है इसका 1934 में, 1934, नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड पे हुई थी, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड पे। अगला क्वेश्चन देखिए, किस संधि के पश्चात गोरखों ने एक अंग्रेज रेजिडेंट को नेपाल में रखना स्वीकार किया? तो देखिए कौन सी ट्रीटी थी जिसके बाद गोरखों ने एक्सेप्ट किया कि एक अंग्रेज रेजिडेंट यानी कि राजदूत मान लो जो नेपाल दरबार में रहेगा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, तो ये हमारा हुआ था किसके बाद? संगोली संधि के बाद। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है, संगोली संधि, ठीक है। अब थोड़ा संगोली संधि को समझिए। देखिए दोस्तों बहुत सी पुस्तकों में यहाँ पे डाउट है। सबसे पहले देखिए हमारी जो संधि होती है, जब ब्रिटिश आंग्ल गोरखा युद्ध होता है ना, तो सबसे पहली संधि होती है हमारी 27 अप्रैल 1815 को। 27 अप्रैल 1815 को लाल मंडी की संधि होती है, जिसमें ब्रिटिशर्स को अल्मोड़ा दे देते हैं गोरखा, बमसा होता है उसमें, बमसा छोड़ के चले जाते हैं ऐसे। पर जैसे नेपाल पहुंचता है तो नेपाली के दरबारी बोलते हैं भैया किसकी परमिशन से संधि करके आए तू, हमने तो यहाँ से कोई ऑर्डर दिए नहीं थे। तो इसके बाद देखिए फिर हमारा क्या होता है, अमर सिंह थापा उस समय हमारे हिमाचल प्रदेश के आसपास है, तो हिमाचल से अमर सिंह अमर सिंह थापा भी क्या होता है पराजित होकर जैसे वापस जाता है तो गोरखाओं को लग जाता है भाई अब यहाँ पे पकड़े बनाना मुश्किल है। तो फाइनली उसके बाद दिसंबर के आसपास क्या होती है, संगोली संधि होती है 1815 में, ठीक है। दिसंबर में 1815 में संगोली संधि होती है। परीक्षा में अट्ठाईस नवंबर 1815 भी दिया गया। और संगोली जो प्लेस था चंपारण जिला बिहार में था, लेकिन फिर भी इस संधि को एक्सेप्ट नहीं करता नेपाल राज दरबार। उसके बाद क्या करते हैं ब्रिटिशर्स हमारे सिक्किम के रास्ते चढ़ाई कर देते हैं नेपाल पे, ठीक है। और नेपाल पे जैसे चढ़ाई करने वाले होते हैं तो फिर राज दरबार वाले डर जाते हैं। तो फाइनली फिर उसके बाद क्या होता है हमारा मार्च 1816 में संगोली संधि को ऑफिशियली तौर पे क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं नेपाल दरबार वाले, ठीक है। तो मार्च 1816 में तो संधि क्या हुई, स्वीकृत हुई। लेकिन सबसे पहले ट्रीटी कब होती है, कभी क्वेश्चन आया था तो 1815 ही माना जाएगा इसमें, ठीक है। तो ये 1815 में जब संधि होती है हमारी, जहाँ पे बमसा संधि करके जाता है ना, तो उसके बाद ये संधि हमारी ज़्यादा लंबी चल नहीं पाती। लेकिन दिसंबर 1815 में जब संधि होती है हमारी, तो वहाँ पे ये बोला जाता है संगोली में कि अब एक ब्रिटिश रेजिडेंट जो है हम काठमांडू दरबार में रखेंगे। उसके फलस्वरूप ही क्या होता है, वो कुमाऊँ का जो पहला कमिश्नर था एडवर्ड गार्डनर, वो हमारा पॉलिटिकल एजेंट बन के चले जाता है काठमांडू। फिर विलियम ट्रेल बनता है तभी तो, ठीक है, सेकंड जो हमारा प्रशासक बनता है ना कुमाऊँ का, वो विलियम ट्रेल जल्दी बन जाता है, गार्डनर पाँच छः महीने रहता है इसी वजह से। तो ये संगोली की संधि थी। ऐसे लंगूरगढ़ की संधि हम पहले पढ़ चुके हैं, लाल मंडी की संधि बता दिया, हवलबाग की संधि, हवलबाग युद्ध जब होता है वहाँ पे होती है। अगला देखिए, अधिसूचित जिला अधिनियम 1874 किस वर्ष निष्प्रभावी हुआ, ठीक है। तो अधिसूचित जिला अधिनियम आया था आपका 1874 में, ठीक है। देखिए इसके भी रीज़न थे। अधिसूचित जिला अधिनियम क्या था, इसका थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होना चाहिए। सबसे पहले देखिए, अधिसूचित जिला अधिनियम लाने की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि आपको पता है जब कुमाऊं कमिश्नरी बनी 1815 में, तो इस समय हमारा जो कुमाऊं गढ़वाल का क्षेत्र था ये किस में आता था, नॉन रेगुलेटिंग एरिया में, ठीक है, यानी कि गैर आईनी क्षेत्र था ये। अब होता क्या है देखिए, हमारा 1869 के आसपास एक कानूनी समीक्षक को इस पर्वतीय एरिया में भेजा जाता है कि जाओ और देख के आओ वहाँ पे जो हमारी कानून व्यवस्था है वो कैसी है। उसका नाम था क्या, पी वैले। तो पी वैले यहाँ से रिपोर्ट प्रेजेंट करता है जाके प्रशासकों को आगे कि कुमाऊं क्षेत्र में जो है भैया कमिश्नर जो है वो बहुत ज़्यादा पावर में है, नॉन रेगुलेटिंग एरिया है, जितने भी हमारे दीवानी मामले हैं, फौजदारी मामले हैं, इसके साथ साथ जितने भी अन्य चीज़ें होती हैं उन सभी का सर्वे सर्वा कौन है, कुमाऊं कमिश्नर है। तो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, वो अपने अधिकारों का हनन भी कर रहा है, लोग डरते हैं उनसे, ठीक है। तो ऐसी बातें जब आगे रखी गई तो उसके बाद ब्रिटिशर्स ने हमारा गैर आईनी क्षेत्र से हटाकर उत्तराखंड का जो भूभाग था उसमें कुमाऊं गढ़वाल का, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, उसको फिर हमारा घोषित कर दिया 1874 में जिला अधिसूचित अधिनियम, शेड्यूल्ड डिस्ट्रिक्ट एक्ट लाया गया। यानी कि नॉन रेगुलेटिंग एरिया हमारा कब खत्म हुआ, कभी क्वेश्चन बनेगा तो 1874 में खत्म हो गया। उसके बाद गैर जो हमारा अधिसूचित जिला अधिनियम है ये भी चलता रहा और 1937 में ये निष्प्रभावी हो गया, यानी कि यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 1937। 1937 में क्यों हुआ, क्योंकि देखिए 1937 में, क्योंकि 1935 का भारत शासन अधिनियम आ गया था। भारत शासन अधिनियम के बाद बहुत जगहों पे चुनाव होते हैं, तो यहाँ पे भी चुनाव होते हैं। हमारे संयुक्त प्रांत के फिर पहले सीएम भी तो बन जाएंगे गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है। तो यहाँ पर फिर इसकी ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि हमारा फिर उसके बाद जो एक हिसाब से संविधान के हिसाब से नींव पड़ गई थी ना 1935 का जो अधिनियम था, तो चीज़ें अपने आप बदलने लगी उसके बाद, ठीक है। तो 1937 में फाइनली जो अधिसूचित जिला अधिनियम लागू किया गया था 1874 में उत्तराखंड के भूभाग पे, उसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है। और नॉन रेगुलेटिंग एरिया समाप्त कब हुआ उत्तराखंड से, कभी क्वेश्चन बनेगा तो ये समाप्त होता है 1874 में।
समझ गए ना, सभी पॉइंट क्लियर हो गए आपके। ओके, तो दोस्तों ये था आज UttarakhandGktest पार्ट 100। आशा करता हूँ सभी क्वेश्चनों को आपने सही उत्तर दिया होगा। और जाने से पहले दोस्तों अपने जीवन में एक पेड़ आपने ज़रूर लगाना है और लोगों को भी अवेयर करना है कि अपने जीवन में पेड़ लगाएं और पर्यावरण के यहाँ पर विकास में भी योगदान दें, ठीक है। क्योंकि जब ये पर्यावरण रहेगा, हरी भरी चीज़ें रहेंगी, तब हम लोगों का भी अस्तित्व है। और इसके साथ साथ उत्तराखंड के खूबसूरत प्लेसेस पे जब भी आप घूमने जाएं तो एक वहाँ पे अवेयरनेस फैलाएं, संदेश लेके जाएं कि वहाँ पे कोई भी हमको इकोलॉजी को नुकसान नहीं करना है, कोई भी वहाँ पे चीज़ नुकसान कर रही है इकोलॉजी को तो उसको अपने साथ लाना है और डिस्पोज करना है, लाइक पॉलीथीन, प्लास्टिक, कूड़ा कचरा, ई कचरा, कुछ भी दिखता है आपको इस टाइप का, ठीक है। बाकी दोस्तों अच्छे से स्टडी करें, खूब रिवीजन करें। देखिए ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल से क्वेश्चन बनने, बहुत से लोगों का सवाल है कि कौन सी बुक पढ़ें, तो आप डॉक्टर अजय सिंह रावत जी की पुस्तक पढ़ो, उत्तराखंड का राजनीतिक इतिहास वाली, ठीक है। वहाँ पे से भी आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी उस पुस्तक से। बाकी यार इतना प्रेशर मत लो, एग्जाम पेपर जैसा आपका 31 का था अक्टूबर वाला, वैसा ही सेम बनने वाला है, उससे ज़्यादा कठिन भी नहीं बनेगा। ऐसा नहीं कि बहुत कठिन बन जाएगा, ऐसा बिल्कुल मत सोचो। हालांकि कुछ क्वेश्चन लेवल वाले रहेंगे जीएस सेक्शन में, उत्तराखंड लगभग लगभग कर लेंगे आप लोग, हिंदी और जीएस में ज़्यादा फोकस करें आप लोग, ठीक है। बाकी दोस्तों अच्छे से स्टडी करें, खूब रिवीजन करें, अभी भी काफ़ी टाइम है वीडियो भी वीडियो एग्जाम में, बिल्कुल नर्वस ना हो, एनर्जेटिक रहें, दृढ़ निश्चय के साथ आगे बढ़ने की प्रेरणा खुद को देते रहें, क्योंकि आप अपने मोटिवेट, मोटिवेटर हैं सबसे बड़ी, या मैं बोलना चाहूँगा, क्योंकि मैं कितना भी मोटिवेट करूँ वो कुछ देर तक रहेगा, लेकिन सेल्फ मोटिवेशन सबसे बड़ा होता है, ठीक है। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड, शुभ रात्रि।